तो गाइज़ आज हम बनाने वाले हैं खाली 45,000 रुपीस में एक super value for money gaming PC. अब ये फुल पैसा वसूल gaming pc इसलिए है बिकॉज़ यहाँ पे हमने 45,000 रुपीस में एक छः जीबी वाला 1660 super graphic card and उसके साथ एक Ryzen 5 प्रोसेसर यूज़ किया है। एंड ये वाला जो gaming pc है ये हम बना रहे हैं हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर सूर्या भाई के लिए, जो कि छपरा बिहार से रहने वाले हैं। तो ये pc जाने वाला है बिहार। तो अगर आपको ही बनाना था कुछ इसी तरह का Gaming/Editing या फिर स्ट्रीमिंग pc, तो भाई इंतजार किस बात का यार, वेट क्यों कर रहे हो, क्योंकि दिवाली ऑफर चल रहा है हमारे यहाँ। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा जो कि है nine eight nine eight six eight four seven five zero. यहाँ पे जाओ, व्हाट्सएप पे मैसेज करो या फिर वीडियो कॉल करो या वॉइस कॉल करो, तो यार जल्दी से जाके ऑर्डर कर लो अपने लिए भी ऐसा ही ब्रांड में चमचमाता हुआ gaming pc. अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग अभी के टाइम पे भी पायरेटेड विंडोज यूज करते हो ना, तो ये काफी ज्यादा रिस्की चीज है। एंड अभी के टाइम पे आपको यार विंडोज की कीज काफी ज्यादा चीप प्राइसेस से मिल जाती है। फ्रॉम वीआईपी कीज आप लोग यहाँ से बाई कर सकते हो। ओनली सिक्स फिफ्टी रुपीज में आपको यहाँ पे ओईएम कीज देखने मिल जाती है। एंड साथ ही साथ में ग्यारह सौ रुपये में आपको रिटेल कीज देखने मिल जाती है, जो कि यार काफी ज्यादा सस्ती प्राइस है। एंड साथ ही साथ में अगर आप यहाँ पे हमारा Coupon Code यूज करते हो जो कि है TC350, तो आप लोगों को एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इनकी Website की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वहां से जाके परचेस कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो यार इस वाले pc को अब बना लेते हैं। सो गाइस इस वाले वीडियो में हम इन सभी पार्ट्स का उपयोग करके एक बढ़िया सा gaming pc बनाने वाले हैं। तो एक एक करके आपको सारे पार्ट्स के बारे में बता देता हूं एंड उसके बाद यार आराम से मिलकर इस वाले pc को हम साथ में बना लेंगे। तो सबसे पहले प्रोसेसर के लिए हम ये वाला CPU यूज कर रहे हैं जो कि है Ryzen 5 3600। अब इसके अंदर आपको मिल जाते हैं टोटल छह कोर एंड बारह thread and simultaneous multi threading का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। तो काफी बढ़िया प्रोसेसर है, अंडर टेन थाउजेंड आप इसको परचेस कर सकते हो। इसको भी हम फटाफट से यार आपके सामने ही ओपन कर देते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे हम बाकी के पार्ट्स को भी खोल लेंगे। अब इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, सॉरी ये रहा आपका स्टॉक कूलर, ये रहे कुछ पेपर्स एंड ये रहा हमारा प्रोसेसर, जिसको हम फिलहाल सभी को साइड में रख देते हैं क्योंकि हमको ये वाला जो pc है वो बनाना है, तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अगला जो प्रोडक्ट है वो हमारा graphic card. Graphic card के लिए हम यूज कर रहे हैं गैलेक्स का उनका ओसी एडिशन जो कि है 1660 Super। अब ये छह जीबी वाला graphic card है, जी डी डी आर सिक्स वाली छह जीबी की वी RAM देखने मिल जाती है एंड तीन साल की वारंटी भी यहाँ पे है। बट ये वाला जो graphic card है ये पुराना लगा रहे हैं, नया लगाने जाओगे तो भाई बाईस हज़ार का तो खाली graphic card पड़ जाएगा। pc आप पैंतालीस हज़ार में कहाँ से तैयार कर पाओगे, वो भी Ryzen 5 प्रोसेसर के साथ। अच्छी बात तो ये है कि भाई ये डेढ़ साल यूज हुआ है, डेढ़ साल की वारंटी बाकी है, बॉक्स भी मिल गया हमको, बिल भी अवेलेबल है। दैट मीन्स कि यार अच्छी डील मिल गई है भाई को। फिलहाल मैं आपको इसको अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। ये रहा graphic card, कंडीशन भी यार एकदम मस्त है, आप कंडीशन यहाँ पे देख लो, डुअल Fan एडिशन वाला graphic card है। पीछे आपको बैक प्लेट देखने मिल जाती है एंड यहाँ पे आप लोगों को एक डीपी एंड एक एचडीएमआई एंड एक डीवीआई पोर्ट देखने मिल जाता है। तो graphic card काफी ज्यादा बढ़िया है, कंडीशन अच्छी है, सेकंड में आपको मिल जाए, डेफिनेटली कंसीडर कर ले, कर सकते हो। उसके बाद अगला जो कंपोनेंट है वो है MOTHERBOARD। MOTHERBOARD के लिए यहाँ पे हम ये वाला MOTHERBOARD लगा रहे हैं, ये है गैलेक्स का B four fifty M motherboard. Basic से फीचर मिल जाते हैं, बजट में रह के अगर आपको बी फोर फिफ्टी चिपसेट चाहिए था तो ये वाले को MOTHERBOARD को कंसीडर कर सकते हो, बायोस अपडेट के साथ आता है। इसको भी अनबॉक्स कर लेते हैं। ऊपर आपको ये थोड़ा सा पैम्पलेट देखने मिल जाता है एंड ये रहा हमारा जो MOTHERBOARD है ये, इसको भी हम डब्बे से निकाल लेते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे बॉक्स के अंदर आपको साटा केबल मिल जाता है एंड यहाँ पे मिल जाती है आपकी आईओ सील्ड।
तो इसको भी हम बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि बाद में हमारे काम आने वाली है। ये रहा हमारा MOTHERBOARD, दो RAM स्लॉट, Fan हेडर आपको मोर देन इनफ देखने मिल जाते हैं, साथ ही साथ में N V M E S H D का स्लॉट भी देखने मिल जाता है। तो फिलहाल हम इसको भी साइड पर रख लेते हैं। एंड इसके बाद अगला जो कंपोनेंट है वो हमारा RAM. RAM के लिए यहाँ पे फिलहाल हम ये वाली RAM लगा रहे हैं जो कि है XPG की गेमिक्स डी थर्टी बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली एट जीबी की सिंगल स्टिक है। एंड दो RAM स्लॉट है, फ्यूचर में अपग्रेड करना हो तो वो भी आप कर सकते हो। इसको भी आपके सामने ही हम ओपन कर लेते हैं ताकि बनाते टाइम हमको यार अनबॉक्स ना करना पड़े। तो RAM भी हमने अनबॉक्स कर ली है। एंड इसके बाद Storage के लिए यहाँ पे हम ये वाली N V M E S H D लगा रहे हैं जो कि है क्रूशियल की पाँच सौ जीबी की यार N V M E S H D. Heat sink आपको देखने मिल जाती है, पैंतीस सौ एमबीपीएस की रीड एंड राइट स्पीड मिल जाती है। इस तरह के बॉक्स में आपको ये देखने मिलता है। एंड इसको भी यार आपके सामने ही हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो N V M E S H D को भी हम फिलहाल साइड पे रख देंगे। एंड लास्ट में यहाँ पे इस पूरे बिल्ड को पावर अप करने के लिए गाइस ये वाला PSU लगा रहे हैं जो कि है डीप कूल का P F four fifty eighty plus bronze eighty plus white certified PSU है। साथ ही साथ में यहाँ पे आप लोगों को यार ब्रीडेड केबल्स देखने मिल जाते हैं। एंड इस तरह के व्हाइट बॉक्स में आ जाता है। इसको भी अनबॉक्स करके आप लोगों को फटाफट से दिखा देता हूँ डब्बे के अंदर आप लोगों को क्या क्या चीजें देखने मिलती है। हालांकि यार PSU के अंदर आप लोगों को क्या क्या ही देखने मिल जाएगा, कोई खजाना तो भाई इसके अंदर से निकलने वाला है नहीं, बट फिर भी जस्ट फॉर ट्रांसपेरेंसी वाला पर्पस उसके लिए हम आपको दिखा रहे हैं। एंड ये कुछ पैम्पलेट, ये रहा हमारा जिप टाइज एंड ये रहा हमारा पावर सप्लाई एंड ये रहा पावर कोड। तो ये सारी चीजें आपको PSU के डब्बे में देखने मिल जाती है। एंड आखिरी में CABINET के लिए यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं एंटेक की तरफ से आने वाला उनका N X three sixty cabinet, जिसके अंदर आपको मिल जाता है टोटल यार तीन पंखा फ्रंट में मैश डिजाइन देखने मिल जाता है। A R G B fan है, A R G B header के साथ आते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पे आपको रियर में एक वन ट्वेंटी एम एम का नन आर जी बी Fan देखने मिल जाता है। लुक्स वाइज ओपी है, एयर फ्लो वाइज ओपी है, बजट वाइज भी ओपी है, यानी कि बजट में आपको मिल जाएगा। पैंतालीस हजार वाले बिल्ड के लिए एकदम परफेक्ट था। अगर आप बजट में कोई Gaming PC बनाने वाले थे then this case is for you यार, ये केस जाके ले लो, काफी ज्यादा बढ़िया CABINET है। इसी के साथ गाइस ये वाला जो बिल्ड है वो कंप्लीट हो जाता है। बिना टाइम वेस्ट के फटाफट से इस वाले pc को बना लेते हैं। तो सबसे पहले यार बनाने के लिए हम यूज करने वाले हैं MOTHERBOARD का डब्बा जो कि ये रहा। अब सबसे पहले तो यहाँ पे आप लोग काम करो, ये जो ब्लैक वाले प्लास्टिक है इनको यार मस्त स्क्रू ड्राइवर की मदद से निकाल लो, क्योंकि यार हम जो स्टॉक कूलर लगाने वाले हैं उसको लगाने के लिए इन प्लास्टिक्स की हमको फिलहाल कोई जरूरत नहीं है। तो प्लास्टिक्स को हमने निकाल लिया है। एंड स्टॉक कूलर लगाने से पहले भाई यहाँ पे हम प्रोसेसर लगा लेते हैं जो कि है ryzen 5 3600। तो इसको हम बॉक्स से निकाल लेते हैं एंड इसको ऊपर से पकड़ो, क्योंकि अगर नीचे से पकड़े तो पिन भाई बैंड हो जाएगी एंड अगर पिन बैंड हुई तो भाई आपका ही नुकसान है। तो इसको लगाना भी एकदम ज़्यादा आसान है। यहाँ पे आप लोग देख लो एक एरो की, सेम एरो की आपको प्रोसेसर पे देखने मिल जाएगी, सेम साइड पे आपको रखना है एंड जो आपका लीवर है उसको बंद करना है। आपका जो प्रोसेसर है वो लग चुका है, एकदम बेसिक सा फंडा है। आप इस तरह से अपने प्रोसेसर को लगा लो। उसके बाद आपको लगाना है आपका MOTHERBOARD, सॉरी उसके बाद आपको लगाना है आपका स्टॉक कूलर जो कि ये रहा एंड प्री अप्लाइड पेस्ट के साथ आता है। ये आप लोग देख लो, फ्री में आपको पेस्ट लगा हुआ मिल जाता है। इसको लगाना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। RAM जो जिस साइड RAM स्लॉट है उसके अपोजिट में आप AMD का लोगो रख दो एंड उसके बाद जो चारों स्क्रू है उसको आप आराम से ऐसे अलाइन करके इसको नीचे की तरफ रख दो एंड आखिरी में थोड़ा सा बीच में प्रेशर देके एक एक साइड के स्क्रूज को थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का प्यार से आप इनको टाइट कर दो एंड दैट्स इट आपका जो स्टॉक कूलर है आपने लगा दिया। बस इतना सिंपल है यार AMD का स्टॉक कूलर लगाना। काफी लोग फालतू में इसको कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, हालांकि कॉम्प्लिकेट है नहीं, बट यहाँ पे ध्यान देना जब आप लगा रहे हो स्टॉक कूलर को तो यार जो आपका स्क्रू ड्राइवर है उसको इधर उधर मत लगाना, नहीं तो सीधा वो MOTHERBOARD के ऊपर जाके लगेगा। एंड अगर MOTHERBOARD के एक भी कॉम्पोनेंट टूटे दैट मीन्स कि आपका pc build करने का जो सपना है भाई वो टूट सकता है। एंड pc build करने के लिए आप कितनी मेहनत से यार पैसे इकट्ठा करके बनाते हो, तो थोड़ा सा यार केयरफुल होके बनाओ pc अगर आप बना रहे हो पहली बार। बाकी अगर आपको खुद नहीं बनाना है, आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो, तो भाई एक एक्सपर्ट को पकड़ सकते हो, हमारे जैसे एक्सपर्ट को। एंड उसके बाद यहाँ पे आप यार जो ये वायर है Fan हेडर में आप लगा दो, CPU वाले Fan हेडर में, एंड इसको एक फोल्ड मार के आप साइड में छुपा दो ताकि आपका जो pc हो क्लीन लुक निकल के आ जाए। एंड इसके बाद यार हम RAM लगा लेते हैं। RAM लगाने के लिए भी एकदम सिंपल सा फंडा है। ये जो आपको छोटा सा होल दिख रहा है इस वाले होल से मैच करना है MOTHERBOARD वाले होल से, एंड आपको थोड़ा सा प्रेशर देना है स्लॉट में डाल के, दोनों साइड से कट करके आवाज आएगी, RAM भी आपका जो है वो लग जाएगा। इसके बाद N V M E S S D लगा लेते हैं। NVMe का स्लॉट ये रहा, बट उससे पहले यहाँ पे जो स्क्रू है उसको आपको निकालना पड़ेगा। तो फटाफट से हम यार स्क्रू को निकाल लेते हैं एंड उसके बाद हम अपनी NVMe को लगा लेते हैं। तो ये रहा हमारा NVMe, थोड़ा सा हमको यहाँ पे, तो यहाँ पे NVMe को हम फटाफट से लगा लेते हैं। ये रहा NVMe, थोड़ा सा प्रेशर दो एंड जो स्क्रू है उसको आप टाइट कर दो। बस अब ये वाला जो पोर्शन है वो हमारा हो चुका है कंप्लीट। अब इस वाले पार्ट को हम डाल लेते हैं अपने MOTHERBOARD के अंदर, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। वन टू थ्री। अब मेरी मानो तो यार थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आने वाला ये काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन CABINET है। रीज़न ये है कि भाई पैंतीस सौ रुपये में आपको तीन A R G B fan देखने मिल जाते हैं प्री इंस्टॉल्ड, जिनको आप कंट्रोल भी कर सकते हो ऊपर एल ई डी बटन से। इसको केस को बाहर निकाल लेते हैं, एक ओवरव्यू ले लो। अब बाहर निकालने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले अपनी आईओ सील्ड को लगा लेंगे, जो कि MOTHERBOARD के बॉक्स में देखने मिल जाती है। आईओ सील्ड लगाने के बाद यहाँ पे हम लगा लेते हैं यार अपना MOTHERBOARD को, जो कि है गैलेक्स का बी फोर फिफ्टी। स्क्रूज हम यहाँ पे टाइट कर देंगे एंड उसके बाद यहाँ पे CABINET के जो भी केबल्स है उसको MOTHERBOARD के अंदर लगा देते हैं, ताकि ज्यादा यार मेस ना हो बाद में, क्योंकि यार PSU में ऑलरेडी काफी सारे केबल्स आते हैं। एंड उसके बाद हम यहाँ पे अपना पावर सप्लाई लगा लेंगे PSU श्राउड में। पावर सप्लाई लगाने के बाद सेम चीज यहाँ पे भी जो भी यार केबल्स है उसको MOTHERBOARD में लगा दो एंड आखिरी में यहाँ पे graphic card लगा लो। graphic card लगाने के बाद प्रॉपर यहाँ पे पीछे की तरफ केबल मैनेजमेंट कर लो जिप टाइज की मदद से। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे केबल मैनेजमेंट करने के बाद पीछे का जो पैनल है उसको बंद कर दो एंड लास्ट में यार pc को टर्न ऑन कर लो। एंड फाइनली जो pc है वो ऑन हो चुका है। सो कैसा लगा ये वाला gaming pc नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। बाकी अगर ये वाला pc आप खुद बनाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में ही आप लोगों के लिए मैंने सारे ही पार्ट्स की अमेज़न लिंक छोड़ दी है, वहां से जाके आप पार्ट्स ऑर्डर करके ऐसा pc अपने लिए खुद भी बनवा सकते हो। बाकी अगर ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा नहीं बस 500 लाइक कंप्लीट करवा दो। मैं विवेक मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.